हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल SCS EDUCATION के लाइव क्लास में। तो दोस्तों अभी हम लोग जो है वह पढ़ने वाले हैं हिंदी ग्रामर को। आज हम लोग तीन बजे की क्लास में हम लोग हिंदी ग्रामर को पढ़ने वाले हैं, जिसका नोटिफिकेशन मैंने आप लोगों को ग्रुप में दे दिया था। तो हिंदी ग्रामर में मतलब दोस्तों हिंदी व्याकरण पढ़ेंगे और हिंदी व्याकरण से आप लोगों को आपके एग्जाम में टोटल बीस नंबर का क्वेश्चन पूछता है। कितने नंबर का? बीस नंबर का क्वेश्चन आपके हिंदी ग्रामर से आपके एग्जाम में पूछा जाता है। इसलिए ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपका हिंदी ग्रामर का एक एक पॉइंट जो मैं बताऊंगा वो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। इसलिए आप लोग इस वीडियो को, इस क्लास को पूरा एंड तक देखिएगा, क्योंकि मैंने आज जितना भी हिंदी व्याकरण के बारे में बताया है वह सभी आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्योंकि अगर आप इसका एक भी क्लास मिस करते हैं तो फिर आपको समझने में दिक्कत होगी और आपका एग्जाम का क्वेश्चन भी छूट सकता है। तो इसलिए हमारे क्लास को पूरा ज्वाइन करें। और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं, अन्यथा इसका पीडीएफ आप लोगों को आपके ग्रुप में भेज दिया जाएगा या जितने स्टूडेंट क्लास कर रहे हैं उसको दे देंगे। तो हम लोग अपने क्लास को स्टार्ट करते हैं। क्लास स्टार्ट करने से पहले बता दूं, जितने स्टूडेंट मेरे मैथ के वीडियो का सुबह के दस बजे की क्लास को अटेंड नहीं किए हैं वह जाके हमारे क्लास को अटेंड कर लेंगे, देख लेंगे। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है और हमारे टोटल लेक्चर का प्लेलिस्ट का वीडियो हमारे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आप वहां से जाके उस प्लेलिस्ट पर क्लिक करके उस पेपर को, खासकर सब्जेक्ट पेपर को पढ़ सकते हैं, क्योंकि मैं अभी तक बहुत सारे पढ़ाई को कर चुका हूं। तो इसलिए इस दौरान हम लोग अभी हिंदी ग्रामर को भी स्टार्ट करते हैं। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस क्लास के वीडियो को सभी दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि वह भी हमारे क्लास को अटेंड कर सके और उसे भी सारी जानकारी हो सके। तो इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे और मैं आशा करता हूँ कि आप लोग इसको शेयर भी करेंगे और सबको पहुंचाएंगे सब तक। तो हम अपने क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो पहला हम लोग समझते हैं, हम बिल्कुल शुरुआत से व्याकरण को स्टार्ट करते हैं, जीरो से लेकर व्याकरण को स्टार्ट करते हैं। और जीरो में आपका पहला आता है वर्ण किसे कहते हैं। पहला आप लोगों को क्या आता है, वर्ण किसे कहते हैं। तो इस चैप्टर का पहला क्वेश्चन हमारा है वर्ण किसे कहते हैं। कितने स्टूडेंट जानते भी होंगे और कितने स्टूडेंट आज पहली बार सुन भी रहे होंगे। तो मैं आशा करता हूँ बहुत सारे स्टूडेंट पढ़े होंगे, क्योंकि आपका जो हिंदी व्याकरण है वो बेसिक ग्रामर से पूछता है, जो आप लोग one two three four five six seven eight ये सब मैं पढ़ते हुए आ रहे हैं, वही सब आप लोगों को अभी भी पूछता है। तो उसी को मैं एक बार फिर से रिवाइज करा देता हूँ। तो वर्ण किसे कहते हैं? तो वर्ण का परिभाषा है, वर्ण उस मूल ध्वनि को कहते हैं जिसके खंड ना होकर, जिसके खंड ना हो सके। किसको कहते हैं वर्ण? जिस, जिसके टुकड़े टुकड़े नहीं हो सके उसको हम लोग बोलते हैं वर्ण। जैसे हम लोग कमल, कमल अगर लिखेंगे तो कमल का हम लोग टुकड़ा टुकड़ा कर सकते हैं, क अलग हो जाएगा, म अलग हो जाएगा, ल अलग हो जाएगा। लेकिन हम लोग अ को अलग करके नहीं लिख सकते हैं, हर्षौ को अलग करके नहीं लिख सकते हैं, क हलंत को अलग करके नहीं लिख सकते हैं। तो ये सब हमारा हुआ वर्ण। तो वर्ण उस मूल ध्वनि को कहते हैं जिसके खंड ना हो सके।
ये हमारा पहला था वर्ण। आप लोग अगर इसके परिभाषा को जानते होंगे तो आप लोग हमें बता सकते हैं, सर हम जानते हैं, अगर नहीं जानते हैं तो आप लोग पढ़े। ये आपसे क्वेश्चन नहीं पूछेगा वर्ण किसे कहते हैं, ये आपसे क्वेश्चन नहीं पूछेगा। आपको मैं बेसिक समझा रहा हूँ, आपसे जो क्वेश्चन पूछेगा आपको लिख देगा अ किस प्रकार का वर्ण है, क हलंत किस प्रकार का वर्ण है, इस प्रकार से पूछता है। तो आप लोग उसके परिभाषा को जानते रहेंगे तो ही आप उसका आंसर सही सही दे सकते हैं। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और आगे समझते हैं दूसरा हिंदी में दोस्तों इसका पॉइंट है, हिंदी में कुल सैतालीस वर्ण है। अगर कोई आपसे पूछा कि हिंदी में कितने वर्ण है तो हिंदी में कुल 47 वर्ण है। कितने वर्ण है? ऑब्जेक्टिव है ये। हिंदी में कुल कितने वर्ण है? 47, ये ऑब्जेक्टिव है आप लोगों का। उसके बाद वर्णों के दृष्टि से वर्णों के दो भेद होते हैं। कितने स्टूडेंट जानते भी होंगे वर्ण के दो भेद होते हैं, कौन कौन आप लोग जल्दी से कमेंट करें। वर्ण के दो भेद होते हैं, पहला स्वर वर्ण और दूसरा दूसरा हमारा व्यंजन। पहला क्या होता है हमारा स्वर्ण वर्ण और दूसरा हमारा होता है वो व्यंजन वर्ण। क्या होता है? स्वर्ण वर्ण और व्यंजन वर्ण। आप लोग यहाँ समझे वर्ण किसे कहते हैं? वर्ण उस मूल ध्वनि को कहते हैं जिसके खंड ना हो सके, जैसे अ उ क ख। उसके बाद हिंदी में कुल कितने वर्ण है? हिंदी में कुल सैतालीस वर्ण है और वर्णों के दो भेद होते हैं। ये भी आप लोगों का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप लोगों से पूछता है और आप लोग अगर क्वेश्चन बैंक देखते होंगे तो ये क्वेश्चन पूछता है वर्णों के कितने भेद होते हैं। तो हम लिखेंगे वर्णों के कुल दो भेद होते हैं, पहला स्वर वर्ण और दूसरा व्यंजन वर्ण। क्लियर आप लोगों का? वर्णों के दो भेद होते हैं, पहला स्वर वर्ण और दूसरा व्यंजन वर्ण। सभी स्टूडेंट इस क्लास को इंटरेस्ट लेके पढ़ेंगे क्योंकि ये क्लास आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है ग्रामर का। और ग्रामर का जो भी सेशन होगा आप लोगों का हिंदी में वो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि ये सभी आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इसलिए आप लोग हमारे क्लास के बातों को अच्छे से समझें और जो मैं बोलूँ उसको ध्यान से समझेंगे, क्योंकि अगर आप अभी से याद रख करके रखेंगे तो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। तो वर्णों के कितने भेद होते हैं? वर्णों के दो भेद होते हैं, पहला स्वर्ण वर्ण और दूसरा व्यंजन वर्ण। ऑब्जेक्टिव है यहाँ पर, वर्णों के दो भेद होते हैं। अब हम एक एक करके समझते हैं स्वर्ण वर्ण किसको कहते हैं और व्यंजन वर्ण किसको कहते हैं। तो पहले हम लोग समझते हैं स्वर्ण वर्ण। पहले हम लोग क्या समझते हैं? स्वर्ण वर्ण। ये हम लोग स्वर्ण वर्ण किसको बोलते हैं? तो स्वर उन वर्णों को कहते हैं जिनका उच्चारण बिना किसी दूसरे वर्ण की सहायता से होता है और जो व्यंजन वर्णों के उच्चारण, यहाँ गलती लिखा गया, आप लिखेंगे उच्चारण, उच्चारण में सहायक होते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं स्वर्ण वर्ण। तो स्वर्ण वर्ण किसको बोलते हैं? स्वर्ण वर्ण उन वर्णों को बोलते हैं जिनका उच्चारण बिना किसी दूसरे वर्ण की सहायता से होता है और जो व्यंजन वर्णों के उच्चारण में सहायक होता है। किसके सहायक होता है? व्यंजन वर्णों के। फिर से समझेंगे, स्वर हम उन वर्णों को कहते हैं जिनका उच्चारण जो है किसी दूसरे वर्ण, मतलब कि वो स्वतंत्र होता है, उसका उच्चारण किसी दूसरे के बिना से ही निकलता है, उसको हम लोग किसको क्या बोलते हैं? स्वर्ण वर्ण। और ये व्यंजन वर्ण के उच्चारण में सहायक होता है। अगर आपसे ऑब्जेक्टिव पूछा कि स्वर वर्ण किसके, कौन से वर्ण के उच्चारण में सहायक होते हैं, तो हम लिखेंगे व्यंजन वर्ण के।
उसके बाद दोस्तों हिंदी में कुल ग्यारह स्वर है। अगर आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछा, जितने भी मैं बुलेटेड करके आप लोगों को बताता हूँ बुलेटेड पॉइंट, वो आपके एग्जाम के दृष्टि से इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आजकल आप लोगों का जो है ऑब्जेक्टिव में ज्यादा ग्रामर से पूछ रहा है, सब्जेक्टिव में आप लोगों को ग्रामर नहीं पूछा जा रहा है, लेकिन ऑब्जेक्टिव में ग्रामर पूछा जा रहा है। ऑब्जेक्टिव से ही ग्रामर का ट्वेंटी नंबर ले लिया जाता है। तो हम लोग बताएंगे हिंदी में कितने स्वर हैं, तो हिंदी में कुल ग्यारह स्वर है। कितने स्वर हैं? ग्यारह स्वर। जैसे मैं दोस्तों अ, आ, हर्षई, दुर्घई, हर्षऊ, दीर्घऊ, ए, ऐ, ओ, औ, टोटल ग्यारह स्वर हिंदी में है। अ, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, ये टोटल ग्यारह स्वर है हिंदी में। तो स्वर किसको बोलते हैं? जिनका उच्चारण बिना किसी दूसरे वर्ण की सहायता से होता है और जो व्यंजन वर्ण के उच्चारण में सहायक होता है उसको हम लोग स्वर वर्ण बोलते हैं। हिंदी में कितने स्वर होते हैं? ग्यारह स्वर होते हैं। अगर आपसे पूछा कि हर्षौ क्या है तो हम लोग लिखेंगे स्वर्ण वर्ण है। ये सब आप लोगों का ऑब्जेक्टिव है, इसलिए मैं बुलेटेड पॉइंट करके बताया हूँ। तो स्वर में हिंदी में कितने स्वर है? हिंदी में कुल ग्यारह स्वर हैं। अब हम आगे समझते हैं और स्वर के भेद को जानते हैं। तो पहला होता है कालमान के अनुसार स्वर के भेद। समझिए क्वेश्चन को। स्वर के दो अनुसार होते हैं, एक कालमान होता है, एक कालमान के अनुसार होता है, दूसरा हमारा जाति के अनुसार होता है। किसके अनुसार? जाति के अनुसार। अगर आपसे पूछा कालमान के अनुसार स्वर के कितने भेद होते हैं, इसका आंसर हम लोग कैसे देंगे उसको हम लोग देखते हैं। तो क्वेश्चन हमारा क्या है, कालमान के अनुसार स्वर के कितने भेद होते हैं। किसके अनुसार? कालमान। आप इस पॉइंट को याद रखेंगे और इसके अनुसार स्वर के दो भेद होते हैं। कालमान के अनुसार स्वर के कितने भेद होते हैं? कालमान के अनुसार स्वर के मुख्यतः दो भेद होते हैं। अगर आपसे ऑब्जेक्टिव पूछा कि कालमान की दृष्टि से स्वर के कितने भेद होते हैं, तो हम लिखेंगे कालमान के दृष्टि से स्वर के दो भेद होते हैं। पहला हमारा होता है ह्रस्व स्वर वर्ण। पहला क्या होता है हमारा? ह्रस्व स्वर वर्ण। और दूसरा हमारा होता है दीर्घ स्वर वर्ण। क्या होता है कालमान के अनुसार स्वर के भेद? पहला हमारा होता है ह्रस्व स्वर वर्ण और दूसरा हमारा होता है दीर्घ स्वर वर्ण। तो हम एक एक करके समझते हैं ह्रस्व स्वर वर्ण किसको कहते हैं और दीर्घ स्वर वर्ण किसे कहते हैं, क्योंकि आपसे ऑब्जेक्टिव पूछ देगा और आपको ऑब्जेक्टिव में दे देगा कि ह्रस्व किस प्रकार का स्वर्ण वर्ण है। तो आप अगर आप इसके परिभाषा को नहीं समझते हैं तो आप लोग इसका आंसर नहीं दे सकते हैं और आप लोग गलत ऑब्जेक्टिव को टिक कर देंगे। इसलिए मैं आपको परिभाषा बता रहा हूं। मैं चाहता था आप लोगों को ऑब्जेक्टिव भी पढ़ा देता, लेकिन ऑब्जेक्टिव से सिर्फ आप लोग रटेंगे, समझेंगे नहीं। तो अगर मैं इसका परिभाषा दे देता हूँ तो आपका किसी भी प्रकार का अगर कोई क्वेश्चन रहेगा तो आप बना सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। तो यह हमारा है ह्रस्व स्वर वर्ण किसको कहते हैं।
तो हर स्वर वर्ण उच्चारण के कालमान को मात्रा कहते हैं। का, कालमान किसको कहते हैं? उच्चारण के उच्चारण के कालमान को, उच्चारण जो हम लोग करते हैं उसके कालमान को हम लोग मात्रा कहते हैं। मात्रा किसको कहते हैं? उच्चारण के कालमान, कालमान को किसको कहते हैं मात्रा? उच्चारण के कालमान को हम लोग मात्रा कहते हैं। यहाँ आप लोगों को एक परिभाषा मिल गया कि मात्रा हम लोग किसे कहते हैं। तो मात्रा हम लोग बोलते हैं कालमान के दृष्टि से जो उच्चारण के कालमान में जो सहायक उच्चारण का जो कालमान होता है, उच्चारण के कालमान को हम लोग मात्रा कहते हैं। हर स्वर वर्ण किसको कहते हैं? जिस स्वर के उच्चारण में एक मात्रा लगी होती है उसे हर स्वर वर्ण कहते हैं। कैसे कहते हैं? हर स्वर वर्ण, जिस स्वर के उच्चारण में एक मात्रा लगती है उसे हर स्वर वर्ण कहते हैं। किसको कहते हैं हर स्वर वर्ण? एक मात्रा। मतलब दोस्तों क्या होता है कि हर स्वर वर्ण में एक मात्रा होता है, उसमें डबल मात्रा नहीं होता। जैसे में हमारा हो गया अ हर्षई हर्षौ, अ हर्षई हर्षौ हमारा क्या हो गया आपको हर स्वर वर्ण, इसमें एक मात्रा है, इसमें दो मात्रा नहीं। अगर आप लिखते होंगे तो आ में एक मात्रा होगा। तो ये हमारा हर स्वर वर्ण हुआ। फिर से समझेंगे कालमान के अनुसार स्वर के कितने भेद होते हैं? तो कालमान के अनुसार स्वर के दो भेद होते हैं, पहला हर्ष स्वर वर्ण और दूसरा दीर्घ स्वर वर्ण। आपसे ये सब्जेक्टिव में पूछ सकता है दो नंबर में कि कालमान के दृष्टि से कितने भेद, स्वर के कितने भेद होते हैं, सभी के परिभाषित करें। तो हम लोग लिखेंगे कालमान की दृष्टि से स्वर के मुख्यतः दो भेद होते हैं, पहला हर्ष स्वर वर्ण, दूसरा दीर्घ स्वर वर्ण। हर्ष स्वर वर्ण किसको बोलते हैं? उच्चारण के कालमान को मात्रा कहते हैं, और जिस स्वर के उच्चारण में एक मात्रा लगती है उसे हर्ष स्वर वर्ण कहते हैं। जैसे में हमारा हो गया अ, हर्षई, हर्षौ। अब हम लोग समझते हैं दीर्घ स्वर वर्ण किसे कहते हैं। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि मैं आपको 2021 एग्जाम की पूरी तैयारी करा रहा हूँ। तो आज हमारा व्याकरण का सेशन चल रहा है, तो आप लोग, और शाम में हमारा जो है केमिस्ट्री का सेशन चलेगा, सॉरी बायोलॉजी का सेशन चलेगा। आज शाम में हमारा बायोलॉजी का सेशन चलेगा, तो आप लोग हर स्वर वर्ण समझ लिए। अब हम लोग समझते हैं दीर्घ स्वर वर्ण किसे कहते हैं। दीर्घ स्वर वर्ण तो हर स्वर में एक मात्रा लगी रहती है, तो दीर्घ स्वर में क्या होगा हमारा दो मात्रा। जिस स्वर के उच्चारण में दो मात्रा लगती है उसको दीर्घ स्वर वर्ण कहते हैं। किसको दीर्घ स्वर वर्ण कहते हैं? जिस स्वर के उच्चारण में दो मात्रा लगती है उसे दीर्घ स्वर वर्ण कहते हैं। जैसे आ दुर्घई दुर्गौ, क्या हुआ? आ दुर्घई दुर्गौ। फिर से समझेंगे कालमान के दृष्टि से स्वर के कितने भेद होते हैं? कालमान के दृष्टि से स्वर के दो भेद होते हैं। मैं बार बार इसलिए रिपीट करता हूं क्योंकि यह आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो कालमान की दृष्टि से स्वर के दो भेद होते हैं, पहला हर्ष स्वर वर्ण, दूसरा दीर्घ स्वर वर्ण। हर्ष स्वर वर्ण में उच्चारण में एक मात्रा लगी रहती है और दीर्घ स्वर वर्ण में उच्चारण में दो मात्रा लगी रहती है। जैसे आपको ऑब्जेक्टिव आप पूछेगा यहाँ पर कि आ, क्या पूछेगा? आ हमारा किस प्रकार का वर्ण है, दे देगा ऑब्जेक्टिव में हर्ष स्वर वर्ण, दीर्घ स्वर वर्ण, उसके बाद दे देगा आपको इनमें से दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो आप लोग टिक करेंगे आ जो है हमारा दीर्घ स्वर वर्ण है। कैसा स्वर वर्ण है? दीर्घ स्वर वर्ण। किस टाइप का आप लोगों को ऑब्जेक्टिव पूछता है।
तो ये हमारा हुआ कालमान के दृष्टि से। अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं जाति के दृष्टि से स्वर के कितने भेद होते हैं। अब हम लोग क्या देखते हैं, जाति के दृष्टि से स्वर के कितने भेद होते हैं। तो जाति के अनुसार स्वर के कितने भेद होते हैं? तो जाति के अनुसार स्वर के मुख्यतः दो भेद होते हैं। कितने भेद होते हैं जाति के अनुसार? जाति के अनुसार स्वर के मुख्यतः दो भेद होते हैं। कितने भेद होते हैं? दो भेद। पहला होता है सजातीय या सवर्ण और दूसरा हमारा होता है विजातीय या असवर्ण। क्या होता है? सजातीय या सवर्ण और दूसरा हमारा होता है बी में विजातीय या अस्वर्ण। क्या होता है? विजातीय या असवर्ण। तो जाति के अनुसार शब्द के दो भेद होते हैं, सजातीय या सवर्ण और दूसरा हमारा हो गया विजातीय या अस्वर्ण। तो अब हम लोग एक एक करके सभी की परिभाषा समझते हैं। पहले समझते हैं सजातीय या सवर्ण किसको बोलते हैं। क्या क्या समझेंगे? पहला दो नाम है इसका, सजातीय भी हम लोग बोल सकते हैं या स्वर्ण भी बोल सकते हैं, और दूसरा हमारा आता है विजातीय या अस्वर्ण। तो हम लोग पहले समझते हैं सजातीय या सवर्ण किसको बोलते हैं। तो सजातीय या सवर्ण समान स्थान और प्रयत्न से उत्पन्न होने वाले स्वरों को सजातीय या सवर्ण कहते हैं। सवर्ण किसको बोलते हैं? समान स्थान। क्या बोलते हैं? समान स्थान और प्रयत्न से उत्पन्न होने वाले स्वरों को सजातीय या सवर्ण कहते हैं। समान स्थान मतलब तो समान स्थान और प्रयत्न दोनों से उत्पन्न होता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? सजातीय या सवर्ण बोलते हैं। जैसे में हो गया हमारा अ आ, हर्षई दुर्गई, हर्षौ दुर्गौ। आप लोग इसको बोलिए और प्रैक्टिस कीजिए। देखिए आप जब मैं अ आ बोलूंगा तो इसका स्थान एक ही है, चेंज नहीं हो रहा है। अ आ, हर्षई दुर्गई, हर्षौ दुर्गौ आदि। देखिए फिर से समझे, आवाज को सुने। अ आ, हर्षई दुर्गई, हर्षौ दुर्गौ, यहाँ मेरा एक स्थान हुआ, इसका प्रयत्न चेंज नहीं हुआ। आदि जोड़े आपस में क्या हो जाएंगे? सवर्ण। जो चीज हम लोग जोड़े में बोलते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं? स्वर्ण, सवर्ण। जो, जोड़ा में होना चाहिए। जो जोड़ा में बोल रहे हैं अ आ, हर्षई दुर्गई, हर्षौ दुर्गौ, तो इसमें हमको समान स्थान का यूज हो रहा है और समान प्रयत्न का यूज हो रहा है, चेंज कुछ भी नहीं हो रहा है, इसको हम लोग बोलेंगे सवर्ण। अब सेकेंड है विजातीय या असवर्ण। सेकेंड हमारा क्या है? विजातीय या अस्वर्ण। तो विजातीय असवर्ण वर्ण किसको कहते हैं? तो जिस स्वर के, फिर से समझे, जिस स्वर के स्थान और प्रयत्न एक नहीं होते, उसको स्थान और प्रयत्न जो है एक नहीं होते हैं, उससे हम लोग क्या बोलते हैं? विजातीय या असवर्ण। क्या बोलते हैं? विजातीय या असवर्ण। एग्जाम्पल में आपका हो जाएगा हर्षई दुर्गौ। क्या बोल रहे हैं? फिर से समझे, हर्षई, मैंने एक जगह से बोला हर्षई, फिर दुर्गौ, उसमें दोस्तों चेंज हो गया, आवाज भी चेंज हो गया, आवाज भी बोल्ड हो गया, ये दोनों चीज हो रहा है, हर्षई दुर्गौ। तो ये हमारा चेंज हो गया, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? विजातीय या असवर्ण। इसका स्थान और प्रयत्न जो है एक जैसा नहीं होता है।
तो अभी तक हम लोग समझे स्वर वर्ण कितने होते हैं। स्वर वर्ण टोटल हमारे वर्णमाला में ग्यारह होते हैं, टोटल स्वर वर्ण ग्यारह होते हैं। कालमान के अनुसार स्वर के दो भेद होते हैं, हर्ष स्वर वर्ण, दीर्घ स्वर वर्ण। हर स्वर वर्ण के उच्चारण में एक मात्रा, कालमान में एक मात्रा लगी होती है, उच्चारण में एक मात्रा लगी होती है और दीर्घ स्वर वर्ण में दो मात्रा लगी होती है। उसके बाद दोस्तों समझे जाति के अनुसार स्वर के दो भेद होते हैं, सजातीय या सवर्ण, दूसरा विजातीय या असवर्ण वर्ण। सजातीय या सवर्ण में क्या होता है, उसके स्वर और प्रयत्न एक स्थान पर होते हैं, जैसे हमारा हो गया अ आ, हर्षई दुर्गई, हर्ष दुर्गई। उसके बाद विजातीय असवर्ण क्या बोलते हैं, समान और प्रयत्न एक जैसे नहीं होते हैं, वो अलग अलग स्थान से बोले जाते हैं, जैसे मैं हर्षई दुर्गौ आदि। ये सब हमारा हो गया विजातीय या अस्वर वर्ण। तो अब हम आगे समझते हैं और हम लोग पढ़ते हैं व्यंजन क्या। आगे हम लोग क्या समझते हैं, अब हम लोग समझते हैं व्यंजन। क्या समझते हैं, व्यंजन किसको बोलेंगे। तो हम लोग आगे बढ़ते हैं और आगे हम लोग समझ रहे हैं व्यंजन। आगे हमारा क्या टॉपिक है, व्यंजन। पहले हम लोग स्वर के कितने, वर्ण के कितने भेद होते हैं, वर्ण के दो भेद होते हैं, स्वर वर्ण और व्यंजन वर्ण। हम लोग स्वर वर्ण के बारे में पूरे पढ़ लिया। अगर आप लोगों से स्वर वर्ण से किसी भी तरह की कोई ऑब्जेक्टिव पूछे तो आप लोग उसको सॉल्व कर सकते हैं। अगर अब हम लोग पढ़ते हैं व्यंजन वर्ण किसको बोलते हैं, क्या पढ़ेंगे, व्यंजन वर्ण। तो व्यंजन उन वर्णों को कहते हैं जिनका उच्चारण स्वर वर्ण की सहायता के बिना नहीं हो सकता। किसको बोलेंगे व्यंजन वर्ण? व्यंजन उन वर्णों को कहते हैं जिनका उच्चारण जो है स्वर वर्णों की सहायता से नहीं हो सकता। उसको उच्चारण के लिए स्वर वर्ण की सहायता चाहिए, बिना वह स्वर वर्ण की सहायता से नहीं बोल सकते, उसको हम लोग बोलते हैं व्यंजन वर्ण। जैसे मैं हमारा हो गया हिंदी में टोटल तैंतीस व्यंजन वर्ण है। कितने? तैंतीस व्यंजन वर्ण है। हिंदी में अगर कोई पूछा आप लोग से कितने व्यंजन वर्ण है, तो हम लोग बताएंगे हिंदी में टोटल तैंतीस व्यंजन वर्ण है। उसके बाद व्यंजन को तीन श्रेणी में बांटा गया है। तो एग्जाम्पल हमारा व्यंजन का क्या हो गया, क ख च छ। ये देख दोस्तों देखिए कि बिना स्वर वर्ण के सहायता से कैसे नहीं बोलता है। जैसे हमारा क हुआ तो क का अगर हम लोग संधि विच्छेद करेंगे तो हमारा हो जाएगा क हलंत प्लस अ, तब जाके हमारा क बनता है। क्या बनता है? तब जाके हमारा क बनता है। जैसे च हुआ तो च हमारा बनता है, च के साथ अ जुड़ा हुआ रहता है। क्या जुड़ा रहता है? अ। तो इस कारण हमारा ये जो है स्वर्ण वर्ण नहीं होता है। तो व्यंजन वर्ण हम किसको बोलते हैं? व्यंजन हम उन वर्णों को कहते हैं जिनका उच्चारण स्वर्ण वर्णों के सहायता के बिना नहीं हो सकता। हम क बोलते हैं तो उसके साथ हमारा अ का उच्चारण होता है, च बोलते हैं तो उसके साथ भी हमारा अ का उच्चारण होता है। हिंदी में कुल कितने व्यंजन वर्ण है? तो हिंदी में कुल तैंतीस व्यंजन वर्ण है। ये सभी आपके बोर्ड एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ। तो आप लोग इसको ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, अपने दोस्तों को भी कहिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। साथ में आप लोग इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मैं चाहता हूँ इस वीडियो पर सबसे ज्यादा आप लोगों के प्रयास से व्यू आए, तो मैं चाहता हूँ आप लोग इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, टोटल ग्रुप में जितने आप लोगों के 10th के फ्रेंड सर्किल है, आप लोग सब में इसको शेयर करें ताकि, ताकि हमको आपका बेनिफिट मिल सके।
तो हम लोग समझे व्यंजन वर्ण। तो उसके बाद हम लोग अब समझते हैं व्यंजन को जो है तीन श्रेणी में बांटा गया है। व्यंजन को कितनी श्रेणी में बांटा गया है? तो व्यंजन को कुल तीन श्रेणी में बांटा गया है। आज हम लोग वर्ण किसे कहते हैं, वर्ण के कितने भेद होते हैं, उसका उदाहरण लिखे, ये चैप्टर को हम लोग आज एंड करेंगे। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्लास में देखेंगे शब्द। तो हम लोग आज व्यंजन वर्ण को पूरा पढ़ा के ही क्लास को एंड करते हैं। अगर किसी को इंटरेस्ट नहीं लग रहा है तो वो हमारी क्लास को छोड़ के जा सकते हैं। अगर आपको इंटरेस्ट लगता है, अगर आपको बोर्ड एग्जाम में सबसे अच्छे नंबर लाना है तो ये वीडियो आप लोगों के लिए पूरा देखिए। अगर आपको बोर्ड एग्जाम में अच्छे नंबर गेन करना है तो मेरा प्रयास है कि आप लोग हमारे पूरे वीडियो को देखें ताकि आप अपना नंबर को अच्छा ला सकते हैं। तो व्यंजन वर्ण को कितने श्रेणी में बांटा गया है? तो व्यंजन वर्ण को तीन श्रेणी में बांटा गया है। पहला हमारा है सौ स्पर्श वर्ण। पहला क्या है हमारा? स्पर्श वर्ण। क्या है? स्पर्श वर्ण। तो स्पर्श वर्ण किसको बोलते हैं? जो व्यंजन कंठ, तालु, मुद्रा, दांत और ओष्ठ के स्पर्श से बचे बोला जाता है उसको हम लोग बोलते हैं स्पर्श वर्ण। फिर से समझे, जो व्यंजन वर्ण कंठ, किसको? कंठ, तालु, मुद्रा, दांत और ओष्ठ के, मतलब ओठ के स्पर्श से बोले जाते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं स्पर्श वर्ण। इसकी संख्या जो है टोटल 24 वन है। स्पर्श वर्ण की टोटल संख्या 24 है। और स्पर्श वर्ण का दूसरा नाम हमारा है वर्णीय वर्ण। क्या नाम है? इन्हें वर्णीय वर्ण भी कहा जाता है। अगर आपको कहीं स्पर्श वर्ण पूछ दे या वर्णीय वर्ण पूछ दे तो आप लोग बताएंगे कि स्पर्श वर्ण और वर्णीय वर्ण दोनों एक ही का नाम है। तो स्पर्श वर्ण में जो होता है इन्हें वर्णीय वर्ण भी कहा जाता है। स्पर्श वर्ण की कुल संख्या 24 है। अब हम समझते हैं कि कंठ से क्या सब बोला जाता है, तालु, मुद्रा, दांत और ओष्ठ से क्या सब बोला जाता है, क्योंकि आपसे यहाँ से भी एक ऑब्जेक्टिव बनता है। आपसे दे देगा क कहाँ से बोला जाता है, तालु से क्या बोला जाता है, मुद्रा से क्या बोला जाता है, दांत से क्या बोला जाता है, ओष्ठ से क्या बोला जाता है। तो आपसे ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछ सकता है और ये क्वेश्चन पूछ नहीं सकता है, पूछता है। तो एक एक करके मैं आपको समझाता हूँ टोटल चीज को। कंठ कहाँ से, तालु से क्या बोला जाता है, मुद्रा से क्या, दांत और ओष्ठ से क्या सब बोला जाता है। तो हम लोग एक एक करके समझते हैं कि स्पर्श वर्ण के निम्नलिखित है। पहला समझते हैं क वर्ग। पहला क्या है? क वर्ग कहाँ से बोला जाता है? पहला हमारा क्या होता है? क वर्ग। क वर्ग में हमारा क्या होता है? क, ख, ग, घ, अंग। क्या होता है? क, ख, ग, घ, अंग। ये जो हमारा उच्चारण होता है ये हमारा होता है कंठ से। कहाँ से होता है उच्चारण स्थान? कंठ से। अगर आपसे पूछा ग का उच्चारण स्थान कहाँ है तो ग का उच्चारण स्थान कंठ है। आप लोग याद कर लेंगे। क वर्ग का जो उच्चारण स्थान होता है वह कंठ से होता है, इसलिए क वर्ग से जितना भी आप लोगों से पूछा क, ख, ग, घ, अंग कुछ भी पूछा तो उसका उच्चारण स्थान देंगे हम कंठ। ये आपसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछता है तो आप लोग इसको याद रखेंगे, क्योंकि मैं अभी जितना ही बता रहा हूँ ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। क वर्ग में उच्चारण स्थान कहाँ है? कंठ। आप लोग याद रखेंगे क्योंकि ये आपसे पूछता है। आप लोग ट्रैक करें कि आप लोग कंठ से बोल पाते कि नहीं।
आप लोग मेरे साथ बोले ख। देखिए कहाँ से आवाज आ रहा है ख का, ख। कंठ से आया आप लोगों को ग। देखिए आप लोग गला से बोल रहे होंगे, कंठ के पास आपका आवाज निकल रहा होगा। ग, घ, अंग। देखिए आप लोग फिर से बोले क, कहाँ से निकला? कंठ से। ख कहाँ से निकल रहा है? कंठ से। ग कंठ से, घ कंठ से, अंग कंठ से, कंठ से निकल रहा है। अगर नहीं निकल रहा तो आप लोग जवाब दें, क्योंकि आप लोग भी ट्राई कर रहे हैं हमारे साथ, इसलिए आप लोग भी जवाब दे। ट्राई करें आप लोग, सभी स्टूडेंट ट्राई कर लिए हैं। क कंठ से, ख कंठ से, ग कंठ से, घ कंठ से, अंग कंठ से। टाटा टोटल चीज हमारे कहाँ से निकल रहे हैं? तो कंठ से निकल रहे हैं। सेकेंड हमारा है च वर्ग। सेकेंड हमारा क्या है? च वर्ग। तो च वर्ग हमारा होता है च, छ, ज, झ, अंग। च वर्ग में क्या सब आता है? च, छ, ज, झ, अंग। इस ये सब का उच्चारण स्थान जो है वो हमारा आता है तालु। क्या होता है? तालु। आप लोग तालु का यूज करके आप लोग बताएं। देखिए आप लोग उच्चारण करें च, मतलब जीभ का यूज करें। च, छ, ज, झ, अंग। टोटल में हमारा क्या यूज हो रहा है? तालु, जीभ का यूज हो रहा है। च, छ, ज, झ, अंग। आप लोग यूज करेंगे तो आप लोग का जीभ सटेगा। उसके बाद हमारा है ट वर्ग। उसके बाद हमारा क्या है? ट वर्ग। ट, ठ, ड, ढ, अंग। इसमें टोटल मुद्रा का यूज हो रहा है। आप लोगों का मुंह भी चल रहा है, मुंह भी जो बोलेंगे वो भी चलेगा। ट, ठ, ड, ढ, अंग। आप लोगों का ओठ भी चलेगा इसमें। इसका उच्चारण हमारा क्या है? इसका उच्चारण स्थान हमारा है मुद्रा। क्या है? ट वर्ग का उच्चारण स्थान मुद्रा। अगर आप आपको यहाँ पूछेगा, आपको इसमें से कोई भी दे दिया जाएगा और आपसे पूछेगा कि इसका उच्चारण स्थान कहाँ है, तो हम लोग लिखेंगे क वर्ग का उच्चारण स्थान कंठ में है, च वर्ग का उच्चारण स्थान तालु में है, ट वर्ग का उच्चारण स्थान हमारा मुद्रा में है। उसके बाद हमारा अब आता है त वर्ग। उसके बाद हमारा क्या आता है? त वर्ग। त वर्ग के सदस्य कौन सा हो गए? त, थ, द, ध, न। इसका उच्चारण स्थान होता है दंत स्थान। कहाँ से होता है? दंत स्थान। इसका जो इस ये सब जो हम लोग बोलेंगे त, थ, द, ध, न, आप लोग यूं देखेंगे कि आपका दांत जो है सट रहा है। क्या सट रहा है? दांत। और ये सारी आवाज जो आप लोगों के दांत से निकल रही है। त, थ, द, ध, न, कहाँ से निकल रहा है? दांत से। तो त वर्ग का उच्चारण स्थान हमारा दांत है। उसके बाद हमारा आता है प वर्ग। उसके बाद हमारा क्या आता है? प वर्ग। प वर्ग का सदस्य हमारा है प, फ, ब, भ, म। ये सब हमारा सदस्य है प वर्ग का। इसका उच्चारण स्थान है ओष्ठ। इसका उच्चारण स्थान कहाँ है प वर्ग का? ओष्ठ।
तो आप लोग ध्यान से समझेंगे, प वर्ग क्या हो गया? प वर्ग हमारा हो गया प, फ, ब, भ, म, ये सब हमारा हो गया प वर्ग के सदस्य। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और हम लोग अब समझते हैं अंतःस्थ वर्ग। क्या समझते हैं? अब इस व्यंजन वर्ण, व्यंजन वर्ण को तीन श्रेणी में बांटा गया है। पहला स्पर्श वर्ण, दूसरा अंतःस्थ वर्ण और तीसरा उष्म। तीसरा हमारा क्या है? उष्म वर्ण। तो पहला हम लोग पढ़े स्पर्श वर्ण, अब हम लोग समझ रहे हैं अंतःस्थ वर्ण। तो ये सब हमारा व्यंजन वर्ण के प्रकार है। व्यंजन वर्ण को तीन भागों में बांटा गया है, स्पर्श वर्ण, अंतःस्थ वर्ण और आपको तीसरा है हर्ष उष्म वर्ण। तो अंतःस्थन वर्ण य र ल व को हम लोग क्या बोलते हैं? अंतःस्थ कहते हैं। किसको अंतःस्थ बोलते हैं? य र ल व को हम लोग क्या बोलते हैं? अंतःस्थन। और ये स्वर और व्यंजन दोनों के बीच स्थित रहता है। ये कहाँ स्थित रहता है? य र ल व कहाँ स्थित रहता है? स्वर और व्यंजन वर्ण दोनों के बीच रहता है, इसलिए इसे हम लोग अंतःस्थ कहते हैं। अगर आपसे पूछा य र ल व को, ये चार को नाम आप याद रखेंगे, य र ल व हमारा अंतःस्थ होता है। और इसका उच्चारण जीभ, तालु, दांत और ओष्ठ के परस्पर सटने से होता है। जैसे आप लोग बोले य र ल व, टोटल हमारा टोटल चीज सट रहा है, जीभ सट रहा है, तालु सट रहा है, दांत सट रहा है और सट रहा है। तो ये हमारा हो गया अंतःस्थन वर्ण। इसको जो है हम लोग दूसरा अर्ध स्वर में क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं? अर्ध स्वर, क्योंकि इसमें जो है उच्च स्वर और व्यंजन दोनों का मेल होता है, इसलिए इसको हम लोग क्या बोलते हैं? अर्ध स्वर भी। अब हमारा है उष्मन। क्या है हम, अब हमारा उष्मन। इनका उच्चारण जो है रगड़ या घर्षण से उत्पन्न वायु से होता है। इसका उच्चारण कहाँ से होता है? रगड़ या घर्षण से उत्पन्न वायु से होता है। कहाँ से होता है? रगड़ और घर्षण से। तो इसमें आता है तालम स, दंत स, दंत स, ह, आप लोग यूज करेंगे। ये रगड़ और घर्षण से उत्पन्न होता है। तालम स, मुदन स, दंत स, ह, आप लोग का उच्चारण हुआ तालम स, मुदन स, दंत स, ह, ये सब हमारा क्या हो गया? रगड़ और घर्षण से उत्पन्न होता है। अब हम लोग नेक्स्ट समझते हैं। अब हमारा नेक्स्ट समझ, इस चैप्टर को मैं एंड कर देता हूं, जिससे आप लोगों को वर्ण का कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा। तब तो हम लोग नेक्स्ट क्लास में शब्द समझेंगे, इसलिए मैं इस वर्ण को, वर्ण को खत्म कर देता हूँ। हम लोग समझते हैं संयुक्त वर्ण किसे कहते हैं तथा संयुक्त व्यंजन वर्ण किन किन वर्णों के मेल से बनता है। ये दो लाइन का आंसर है इसका होगा। संयुक्त वर्ण किसे कहते हैं? क्वेश्चन क्या है? संयुक्त वर्ण किसे कहते हैं तथा संयुक्त वर्ण किन किन वर्णों के मेल से बनता है। तो संयुक्त वर्ण, संयुक्त व्यंजन वर्ण तीन है। दोस्तों आप लोगों का कुछ टाइम और लगेगा, क्योंकि मैं चाहता हूं कि वर्ण से जितने प्रकार के क्वेश्चन आप लोगों से पूछते हैं इसको मैं खत्म कर दूं, तब ताकि मैं जब नेक्स्ट हिंदी ग्रामर पढ़ाऊं तो आप लोग इसका शब्द को पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? शब्द को पढ़ेंगे। तो संयुक्त व्यंजन वर्ण कितने होते हैं? तो संयुक्त व्यंजन वर्ण तीन होते हैं। पहला होता है हमारा अक्षत्रज्ञ। संयुक्त वर्ण कितने होते हैं? अक्षत्रज्ञ। संयुक्त वर्ण कितने हो गए? अक्षत्रज्ञ।
अब अक्ष, अक्ष जो माना बनता है क और स के संयुक्त वर्ण क और स के संयोग से बनता है। त्र हमारा किससे बनता है? त्र हमारा त्र जोड़ आर र से बनता है। उसके बाद ज्ञ हमारा ज जोड़ ज्ञ से बनता है। तो ये हमारे संयुक्त वर्ण हो गए अक्ष त्र ज्ञ। अगर आपसे पूछा कि संयुक्त वर्ण कितने हैं तो संयुक्त वर्ण तीन है, वह है अक्ष त्र ज्ञ। अक्ष हो गया क जो स, त्र हो गया त्र जो र और ज्ञ हो गया हमारा ज जोड़ ज्ञ। तो ये हमारा हो गया संयुक्त वर्ण। अब हम नेक्स्ट समझते हैं अल्पप्राण और महाप्राण में अंतर स्पष्ट करें। नेक्स्ट हमारा है अल्पप्राण और महाप्राण में अंतर स्पष्ट करें। क्वेश्चन तो आप लोगों को बहुत भास्ट लग रहा होगा, लेकिन ये क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है, अल्पप्राण और महाप्राण। तो ये क्वेश्चन पूछता है आप लोगों से, ये क्वेश्चन दो बार एग्जाम में पूछा गया है कि अल्पप्राण और महाप्राण हम लोग किसको बोलते हैं। तो अल्पप्राण दोस्तों, अल्पप्राण हम लोग किसको बोलते हैं? तो अल्पप्राण जिन वर्णों के उच्चारण में हकार की ध्वनि सुनाई पड़ती नहीं सुनाई पड़ती, क्या हकार, हकार की ध्वनि, ह का उच्चारण हकार की ध्वनि नहीं सुनाई पड़ती है, उसको हम लोग बोलते हैं अल्पप्राण। प्रत्येक वर्ग के प्रथम, तृतीय, पंचम वर्ण तथा य र ल व को हम लोग अल्पप्राण कहते हैं। अल्पप्राण क्या कहते हैं, किसे कहते हैं? जिन वर्णों के उच्चारण में, फिर से समझे अल्पप्राण और महाप्राण में अंतर। अल्पप्राण जिन वर्णों के उच्चारण में हाकार की ध्वनि सुनाई नहीं पड़ती है उसको हम लोग बोलते हैं अल्पप्राण। प्रत्येक वर्ग के प्रथम, मतलब अगर हम लोग क वर्ग को लेते हैं तो क वर्ग में क, ग, अंग, ये जो हमारा है क ग अंग, ये हमारा हो जाएगा आपको क वर्ग में अल्पप्राण। प्रत्येक वर्ग के प्रथम, तृतीय, पंचम वर्ण तथा य र ल व को हम लोग क्या बोलते हैं? अल्पप्राण। अगर आपसे पूछा कि क किस प्रकार का प्राण है तो क हमारा होगा अल्पप्राण, क्योंकि इसमें ये प्रथम वर्ग, द्वितीय और पंचम वर्ग के अंतर्गत आता है। इसका अलावा महाप्राण, तो महाप्राण हो जाएगा क्या? जिसके उच्चारण में हकार की ध्वनि सुनाई नहीं पड़ती। क्या? हकार की ध्वनि सुनाई नहीं पड़ती है उसको हम लोग बोलते हैं महाप्राण। यहाँ गलती हो गया, आप लोग यहाँ लिखेंगे सुनाई, सुनाई जिसमें जिस प्रकार ध्वनि पड़ती है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? महाप्राण। इसमें सुनाई पड़ती है और अल्पप्राण में क्या होता है? सुनाई नहीं पड़ता। आप लोग यहाँ लिख देंगे महाप्राण। जिन वर्णों के उच्चारण में हकार की ध्वनि सुनाई पड़ती है उसको हम लोग बोलते हैं महाप्राण कहते हैं। और प्रत्येक वर्ण के तृतीय, चतुर्थ वर्ण जो उसमें छूट गया, प्रथम, द्वितीय, पंचम में जो छूट गया, तृतीय, चतुर्थ वर्ण जो है हमारा, और तालम स, मुदन स, दंस स को हम लोग क्या बोलते हैं? महाप्राण बोलते हैं। क्या बोलते हैं? महाप्राण। अब हम लोग लास्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं और ये हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है, वो क्वेश्चन है घोष और अघोष में अंतर स्पष्ट करिए। दो मिनट का सवाल आप लोग इसको सॉल्व कर दे, तब हम लोग जो नेक्स्ट क्लास स्टार्ट करेंगे उसमें हम लोग सबको पढ़ेंगे। तो घोष या अघोष में अंतर स्पष्ट करें। तो घोष हम लोग किसको बोलते हैं? घोष जिन वर्णों के उच्चारण में स्वतंत्रियां आपस में झिकंती उत्पन्न करती है, क्या स्वतंत्रियां जो है आपस में झिकंती उत्पन्न करती है वे घोष कहलाते हैं। प्रत्येक वर्ण के तृतीय, चौथे, पांचवें वर्ण जो है और य ल ल व तालन स ह को हम लोग क्या बोलते हैं? घोष बोलते हैं। अघोष जिन वर्णों के उच्चारण में स्वतंत्रता आपस में झिकंती उत्पन्न नहीं करती है उसको हम लोग बोलते हैं अघोष। प्रत्येक वर्ण के प्रथम और तृतीय द्वितीय, इसमें क्या है, तृतीय चौथे और पांचवें और ताल य र ल व तालम स, य र ल व ह को हम लोग क्या बोले, घ। लेकिन यहाँ प्रत्येक वर्ग के प्रथम और द्वितीय वर्ण और तालम स धन स और धन स क्या कहलाता है, अघोष वर्ण कहलाता है। तो आज का मेरा क्लास यही एंड होता है। अब जब हमारा नेक्स्ट सेशन स्टार्ट होगा व्याकरण का, उसमें हम लोग शब्द को पढ़ेंगे। नेक्स्ट जब हमारा व्याकरण का सेशन स्टार्ट होगा उसमें हम लोग शब्द को पढ़ेंगे। आज की क्लास में हम लोग पूरे वर्ण से रिलेटेड जितने ऑब्जेक्टिव पूछ सकते हैं, मैंने उसका टोटल थ्योरी आप लोगों को दिया है। अब आप लोगों की यह हाथ में है कि आप लोग अपना नंबर व्याकरण में वन से अगर क्वेश्चन पूछता है तो किस प्रकार से ला सकते हैं, ये आप लोगों के हाथ में है। आप लोगों का इसका पीडीएफ आपके ग्रुप में मिल जाएगा, आपको इसे घबराने की जरूरत नहीं है। इसका पीडीएफ आप लोगों को ग्रुप में भेज दिया जाएगा, तो आप लोग अपने ग्रुप से इसको ले लेंगे। तो हमारा अब लास्ट नाइट में आठ पीएम में बायोलॉजी, बायोलॉजी का क्लास आ रहा है, आप लोग बायोलॉजी की क्लास को आठ पीएम में अटेंड कर सकते हैं। हमारे द्वारा 2021 एग्जाम की पूरी तैयारी कराई जा रही है। अगर यहाँ तक में किसी को कोई समझने में प्रॉब्लम है तो आप लोग हमें बता सकते हैं। अब हम लोग नेक्स्ट क्लास में बनते हैं और नेक्स्ट क्लास में हम लोग शाम में बायोलॉजी डिस्कस करेंगे और नेक्स्ट क्लास जब व्याकरण का होगा तो हम लोग शब्द को पढ़ेंगे। तो आज की क्लास को हम लोग यहीं रखते हैं। आप लोग ज्यादा से ज्यादा मेरे वीडियो को शेयर करें। जितने स्टूडेंट चैनल पर नए आए थे वो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, क्योंकि आप लोग अब सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, वीडियो को जितने क्लास देख रहे हैं वो लाइक नहीं कर रहे हैं। तो सभी स्टूडेंट वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, क्योंकि ये आप मैं आप लोगों के हाथ में दिया हूँ कि आप लोग वन के सब्सक्राइबर हमारा ऐसे पुराते हैं। तो आप लोग हमारे वन के सब्सक्राइबर पुराने में मदद करें, ताकि आप लोगों को यूट्यूब पर कम्युनिटी टैब ओपन होने के बाद आप लोगों को यूट्यूब पर मैसेज मिलने लगे कि कब हमारा कौन सा क्लास आएगा। तो इसलिए आप लोग जल्दी से जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।